अगर यूज़र लॉगिन दोबारा दोबारा कर रहा है और उसने चार बार लॉगिन करा है और चारों बार फेल हुआ है, because our focus on this channel is to learn the tech stuff, not the syntax. हाँ जी, कैसे हो सब? तो अभी तक हमने अपने backend mastery वाली प्लेलिस्ट में क्या क्या कवर करा है? हमने कवर करा है java, जेवीएम, जेडीके, ये सब क्या होता है, राइट। इन सब के इंटरनल्स हमने कवर किए। फिर हमने ये कवर किया स्ट्रीम एपीआई, जो थोड़े इंटरमीडिएट कॉन्सेप्ट हैं, optional, stream API, maps, filters, ये सब। रैपर क्लासेस थोड़ी इंट्रोड्यूस की हमने, और इन सबको हमने एक प्रोजेक्ट में यूज़ किया जो कि था हमारा मल्टी थ्रेडेड वेब सर्वर, जिसमें हमने एग्जीक्यूटर सर्विस देखा, थ्रेडिंग मॉडल देखा java का, और अभी हम स्प्रिंग देख रहे हैं। स्प्रिंग में हमने देखा आईओसी कंटेनर क्या होता है, बीन्स को कैसे आप इनिशियलाइज कर सकते हो विदाउट यूजिंग एनोटेशंस, और फिर हमने देखा प्रॉक्सी क्या होती है। आज हम देखेंगे इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से एक इम्पोर्टेंट टॉपिक एंड आपके प्रोजेक्ट जो आगे हम लेके आ रहे हैं, काफ़ी तगड़ा प्रोजेक्ट, मज़ा आएगा उसमें, जो कि spring security, स्प्रिंग ऑथराइजेशन, सब इन सब चीज़ों को कवर कर रहा होगा, RestAPIs को कवर कर रहा होगा, और बैकएंड में एलिगेंट कोड कैसे लिखते हैं उसको कवर कर रहा होगा। तो आने वाले स्प्रिंग के कॉन्सेप्ट्स सारे लर्न वाइल बिल्डिंग होंगे। आप जैसे जैसे कोड करोगे आपको वैसे वैसे स्प्रिंग के नए कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेंगे, and that is the sole motive of this channel, right. तो आज हम कवर कर रहे होंगे Spring boot में AOP and REST API का थोड़ा सा बेसिक्स, और सीधा प्रोजेक्ट जब बनाएंगे तब हम अच्छे से कवर कर लेंगे, डोंट वरी। AOP क्या है? AOP का मतलब है aspect oriented programming. Aspect oriented programming and object oriented programming, इनमें डिफरेंस क्या है? एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को हम कोड करते हुए समझेंगे होता क्या है, इसका यूज़ केस क्या है और हम प्रोजेक्ट में कैसे यूज़ कर पाएंगे इसको, राइट। तो एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग एक काफ़ी अच्छा चीज़ है। सीधा चलते स्क्रीन पे फटाफट समझते हैं और फटाफट फिर कोड पे चलेंगे, ज़्यादा टाइम थ्योरी में वेस्ट नहीं करेंगे। पिछली वीडियो में हमने देखा था प्रॉक्सी क्या होता है। प्रॉक्सी की सिंपल सी हमने एक इम्प्लीमेंटेशन देखी थी कि भाई अगर कोई भी दो क्लासेस इंटरेक्ट कर रही हैं, क्लास ए क्लास बी, ये दोनों इंटरेक्ट कर रही हैं, मुझे इनकी कॉल्स को इंटरसेप्ट करना है और उनको मैं इंटरसेप्ट कर सकता हूँ यूजिंग स्प्रिंग प्रॉक्सी। फिर हमने देखा था प्रॉक्सी कितने तरह की होती है, राइट, ये हमने देखा था। और प्रॉक्सी किसको यूज़ करती है ये हमने देखा था, रिफ्लेक्शंस को यूज़ करती है, ठीक है। तो एक ये भी चीज़ हो सकती है, कोई आपसे पूछ सकता है कि Spring boot का स्टार्टअप टाइम इतना ज़्यादा क्यों है। सबसे पहले आप बोल सकते हो क्योंकि वहाँ पे एक जेवीएम की लेयर है, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़, Spring boot जितनी भी ऑटो वायरिंग और सब कुछ इंजेक्शन, डिपेंडेंसी इंजेक्शन ये सब करता है, वो रन टाइम पे करता है। उसको क्लासेस चाहिए रहती हैं, उसको क्लास लोडर्स चाहिए रहते हैं, तो वो सब यूज़ करता है रिफ्लेक्शन एपीआई। रिफ्लेक्शन एपीआई से थोड़ा सा ओवरहेड आ जाता है, जिससे थोड़ा सा स्टार्टअप टाइम बढ़ जाता है एप्लीकेशन का, but one of the reason है ये, मेन रीज़न ये नहीं है, ठीक है। तो प्रॉक्सी हमने देखा था, आज हम देखेंगे एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, ठीक है।
एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में काफ़ी क्वेश्चन भी बनते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में हम इनके जो पैरामीटर्स हैं, जो इनकी टर्म्स है, जो इनके फिनोमिना है, जो इनका नोमेनक्लेचर है बेसिकली, उसको हम देखेंगे कि एस्पेक्ट क्या होता है। कोड करते हुए देखेंगे, ऐसे मैं थ्योरी नहीं आपको ज़्यादा बताऊंगा। एस्पेक्ट क्या होता है, वीविंग क्या होता है या फिर वेविंग, राइट, एडवाइस क्या होता है, और क्या है जॉइन पॉइंट क्या होता है, एंड पॉइंट कट क्या होता है, ठीक है। ये सब चीज़ें इनके शॉर्ट नोट्स बना लेना। अगर आप java डेवलपमेंट की इंटरव्यू देने जा रहे हो तो कोई भी आपसे एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पूछ सकता है, क्योंकि java ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है तो सब लोग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कॉन्सेप्ट्स कर लेते हैं पर एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के नहीं करते। इसका यूज़ क्या है और ये है क्या? देखो, सबसे पहले aspect oriented programming is just like a proxy, ठीक है। प्रॉक्सी जैसे है अपनी कॉल्स को इंटरसेप्ट कर सकता है, वैसे ही एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कर सकता है, बट ये अपने को बहुत ज़्यादा एबिलिटीज़ देता है। वो क्या है? वो ये है कि अगर कोई भी क्लास का, लेट्स सपोज मैं लाइब्रेरी यूज़ कर रहा हूँ नेटफ्लिक्स की हिस्टीरिक्स लाइब्रेरी, और यहाँ पे एक मेथड है एच टी टी पी कॉल, ये एक मेथड है। अब मैं इसको क्या करना चाहता हूँ, मैं इस एच टी टी पी कॉल के पहले कुछ मेथड एग्जीक्यूट करना चाहता हूँ, क्योंकि ये लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी मतलब आप इसका जार यूज़ कर रहे होंगे, तो मुझे अगर इस मेथड से पहले कोई कॉल करना है या पहले कुछ कोड इंजेक्ट करना है, क्या मैं इसके अंदर कोड इंजेक्ट कर सकता हूँ? नहीं, क्योंकि ये लाइब्रेरी नेटफ्लिक्स की है और हमें कोड चेंज करके उस जार को, इस java अर्काइव को हमें नेटफ्लिक्स को बोलना होगा कि भाई इसका वर्जन अपडेट कर दो, इसका वर्जन डिप्लॉय कर दो, ताकि मैं अपनी सर्विस में यूज़ कर पाऊँ। That is not a good practice, right. तो अगर आपको किसी लाइब्रेरीज के ऊपर रैपर कोड लिखने हैं तो वहाँ पे यूज़ होता है एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। मुझे इस मेथड को, जो कि मेथड है एम, एम मेथड के ऊपर मुझे एक रैपर लिखना है। मैं बोलता हूँ जब भी कोई भी इसको कॉल करे उससे पहले मेरा लॉग मेथड है एक, ये कॉल होना चाहिए, और इसके बाद मेरा होना चाहिए एंड लॉग। मैं ये बोल रहा हूँ कोई भी मेथड है किसी लाइब्रेरी का, मैं बोलता हूँ उससे पहले एक मेरा मेथड कॉल करो, उसके बाद मेरा एक मेथड कॉल करो, या फिर मैं इसमें कुछ एक्सप्रेशन दे सकता हूँ, कुछ कंडीशन कि कब कब ये मेथड मेरा लॉग मेथड या फिर कोई भी मेथड इस मेथड से पहले, बाद में या अराउंड, ये सब हम देख रहे होंगे कब कब एग्जीक्यूट होना चाहिए, वो हम एक्सप्रेशन भी दे सकते हैं। इतनी ज़्यादा पावर हमें एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग देता है ऑन द रन टाइम. आप रन टाइम के ऊपर ये सब कर रहे हो। जिन लोगों को रन टाइम और कंपाइल टाइम नहीं पता, backend mastery की सबसे पहली वीडियो देख लो, समझ जाओगे। सीधा चलते हैं कोड पे, without any wasting more time. चलते हैं अपन यहाँ पे। ये अपना एक खाली प्रोजेक्ट है, इंटेलीजे हम यूज़ कर रहे हैं। जिन लोगों के पास इंटेलीजे नहीं है वो वी एस कोड की वीडियो देख लो कि कैसे java Spring Boot सेटअप करना है, ठीक है। इतना आप कर लेना अपने आप। सबसे पहले ग्रेडल इनिट सबको पता है, ठीक है, ये हम हर वीडियो में कर रहे हैं, तो इसको फटाफट टू एक्स कर दो, बार बार देखने का मतलब नहीं है।
java 17 यूज़ कर रहे होंगे, java 21 भी है, बट java 21 में काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं जैसे वर्चुअल थ्रेड्स वगैरह, वो हम ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह में देख रहे होंगे। और एक छोटी सी अनाउंसमेंट है जो कि अगली वीडियो में करेंगे हम, जो कि जिसके बाद आपको पेड कोर्सेज लेने का कुछ सेंस नहीं लगेगा, राइट। तो ये लोड नहीं करेगा, तो मैंने अपना आईडी दोबारा खोल लिया ताकि वो इस ग्रेडल के प्रोजेक्ट को देख ले कि ये ग्रेडल का प्रोजेक्ट है, राइट, नहीं तो वो डिटेक्ट नहीं करता। Now it has detected my project कि ये ग्रेडल प्रोजेक्ट है। और अब मैं अपने जाता हूँ अंदर, तो इसने सब कुछ बना दिया है। अब अब चलते हैं अपन सीधा मेन फाइल के ऊपर और सारा बॉयलर कोड हटाते हैं यहाँ से, ठीक है। Let me decrease my font size to 15। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन पब्लिक मेथड बना लेते हैं अपना स्टैटिक वॉइड मेन, ठीक है, जिसमें अपने सिंपल आर्ग्स देंगे। और यहाँ पे अपन Spring Boot की एप्लीकेशन के लिए अपने बिल्ड ग्रेडल में जाएंगे और कुछ डिपेंडेंसीज डालेंगे, ठीक है, जैसे अपना Spring Boot स्टार्टर हो गया, Spring Boot AOP हो गया, ठीक है। तो ये सब चैट जीपीटी से पूछ सकते हो, ये मुझे भी याद नहीं रहता। और फिर हम एस्पेक्ट जे जो लाइब्रेरी हम यूज़ करने वाले हैं, एस्पेक्ट जे क्या है, AOP की इम्प्लीमेंटेशन है, ठीक है, एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की। तो ये दोनों आप डाल सकते हो। वर्जन क्या है क्या नहीं, आप सीधा चैट जीपीटी से पूछ लो। उसके बाद हम एनोटेशंस यूज़ करेंगे, जैसे एनोटेशंस आपने देखे होंगे, नहीं देखे तो आप देख लोगे, जैसे ऑटो वायर्ड हो गया। ऐसे Spring Boot हमें बॉयलर प्लेट कोड देता है जो हमें लिखना नहीं पड़ता, सिंपल एनोटेशन से हम ले सकते हैं। उसको प्रोसेस करने के लिए हमें एक प्रोसेसर चाहिए, ठीक है। तो एक हमें लाइब्रेरी चाहिए लोम्बोक और उसका एनोटेशन प्रोसेसर चाहिए, ठीक है। एनोटेशन ये प्रोसेसर है। अब चलते हैं टेस्ट, टेस्ट मैं डाल रहा हूँ बट हम अभी टेस्ट केसेस लिख नहीं रहे होंगे, जब हम अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे तब लिखेंगे। अब ग्रेडल, क्योंकि हमने डिपेंडेंसीज डाली हैं तो ग्रेडल को लोड कर लेते हैं यहाँ से शॉर्टकट से। अगर विजुअल कोड यूज़ कर ले तो यहाँ से ग्रेडल डब्ल्यू क्लीन बिल्ड कर देना। ओके, तो I think सब लोड हो चुका है। तो अब इसको बताते हैं हम कि ये हमारी Spring Boot की लाइक ऐप है, इसको एक सर्वर बनाओ, ठीक है। इसको एक सिंपल java एप्लीकेशन ट्रीट मत करो। तो इसके लिए हम Spring Boot एनोटेशन लगाएंगे। अब आपको पता चलेगा एनोटेशन वगैरह, Spring Boot एप्लीकेशन, ठीक है। और उसके बाद हम ये मेरे को सब सजेस्ट कर रहा है, ठीक है, बट ठीक है, इसकी सजेशन से स्कैन बेस पैकेज, मतलब कहाँ से बेस पैकेज है, Spring Boot AOP ट्यूट, ठीक है। उसके बाद हम अनेबल जे ऑटो प्रॉक्सी करेंगे, enable aspect J auto proxy. ये क्या है, ये सिंपल आपका हाँ, ये सिंपल आपका ये बता रहा है कि जब आप एस्पेक्ट जे कर रहे होगे ऑटो प्रॉक्सी, मतलब इसके अंदर अगर जाओगे तो आप यहाँ पे पढ़ पाओगे कि ये है क्या। Is an individual context example the common root web application context, रुको, या so what is this is कि एक्सपेक्ट, uh, ये एक्सपेक्ट जे प्रॉक्सी क्या करता है, enable support for handling components marked with aspect J annotation. Basically ये एनोटेशन डिटेक्ट करता है कि कहाँ कहाँ पे एस्पेक्ट जे की एनोटेशन यूज़ की है, ठीक है। अब अपना स्प्रिंग एप्लीकेशन रन कर देते हैं, spring boot application dot run, और इसमें हमें क्या करना है, एक, uh, it's not Spring Boot, it's Spring application. Okay, Spring application, why it is not importing? Okay, मुझे मैनुअली इंपोर्ट करना पड़ा, I don't know why, but ठीक है। तो स्प्रिंग एप्लीकेशन में हमने सबसे पहले उसको दे दिया उसका, अ, प्राइमरी सोर्स एंड जो भी हमें देना होता है ये आपको पता है, प-, अ, पहले वाली वीडियो में भी हम ये करते आ रहे हैं, राइट। तो ये अपना सर्वर बन गया। अब ये सर्वर बन गया। अब Spring Boot को कुछ एनोटेशंस हम देंगे, क्योंकि Spring Boot एक फ्रेमवर्क है, उसके पास एनोटेशन प्रोसेसर है और वो एनोटेशन से डायरेक्टली डिटेक्ट कर लेगा कि कौन सी क्लास क्या है। तो सबसे पहले एक पैकेज बनाते हैं सर्विस, ठीक है। सर्विस में हम एक बनाते हैं क्लास यूज़र सर्विस करके, ठीक है। अब यूज़र सर्विस में हम सब कुछ रखेंगे उसका बेसिक सी चीज़ें। तो यूज़र सर्विस एक, अ, क्लास यूज़ करेगी, यूज़र एंटिटी बेसिकली। Java में आपको, अ, जब क्लास लिख रहे हो कोई यूज़र सर्विस, ऑब्वियसली वो यूज़र यूज़ करेगी, तो उसकी हमें क्लास लिखनी पड़ेगी। या तो आप उसको अलग फाइल में लिख सकते हो या उसको सेम फाइल में लिख सकते हो, राइट। तो मैं पब्लिक क्लास यूज़र कर लेता हूँ, ठीक है। प्राइवेट स्ट्रिंग नेम हो गया उसका, प्राइवेट इंट एज हो गई उसकी, प्राइवेट, अ, स्ट्रिंग एड्रेस, ठीक है। क्योंकि ये सब प्राइवेट है, एक्सेसिबल नहीं होंगे। अब हम इसके लिए गेटर सेटर ना लिख के सीधा लोम्बोक की एनोटेशन यूज़ कर लेंगे, ठीक है। गेटर सेटर, ठीक है। एंड हम यहाँ पे यूज़ करेंगे all args constructor. All args constructor क्या है, कुछ नहीं है, जितने भी आपने इसमें फील्ड डिफाइन करी है ये उसके लिए कंस्ट्रक्टर बना देगा पब्लिक। ये क्या करेगा, ऐसा कंस्ट्रक्टर बनाएगा यूज़र, ठीक है, और ये सब कुछ इसमें ले रहा होगा, इंट एज, स्ट्रिंग एड्रेस, और ये जितने भी हमने ग्लोबली इनिशियलाइज किए हैं उनको ये बेसिकली ऐसा कर देगा। अगर आपने पता हो आपको तो this dot name is equals to name, मतलब ये जो दिस डॉट नेम मतलब जो ग्लोबली हमारी क्लास का नेम है उसको जो कंस्ट्रक्टर में पास कर रहा है उसके इक्वल इनिशियलाइज कर दो, राइट। यहाँ पे अगर नेम वन होगा तो यहाँ पे भी नेम वन हो जाएगा, राइट। तो हम इसको इनिशियलाइज कर रहे हैं यूजिंग अ फंक्शन जिसको हम बोल रहे हैं कंस्ट्रक्टर। अब इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ऑल आर्ग्स कंस्ट्रक्टर लिख दिया तो ये सबके लिए एक पब्लिक कंस्ट्रक्टर बना देगा, ठीक है। अब हम यूज़ करते हैं ये जो हमने यूज़र बनाया है, अब इसके बाहर आ जाते हैं। अब हम हैं यूज़र सर्विस के अंदर और हमने एक यूज़र बना दिया। अब इस यूज़र को क्या करते हैं हम, पब्लिक, रुको, वॉइड लॉगिन, ओके ये हो गया पब्लिक वॉइड लॉगआउट, ठीक है। इसने ये बना दिया लॉगआउट। तो जब लॉग आउट होगा तो लॉगिंग यूज़र आउट होगा और हम एक ऐसे ही एक्सेप्शन थ्रो कर रहे हैं, ठीक है। और कोई भी यूज़र सर्विस को कभी भी कॉल करेगा, हम इसका कंस्ट्रक्टर बना देते हैं ताकि ये जो यूज़र है ना ये इनिशियलाइज हो जाए, ऐसा किसी को करना ना पड़े, राइट। तो पब्लिक यूज़र सर्विस ये कर देते हैं। मेरा यूज़र आ गया Lovepreet Singh of age twenty three and address is Bangalore India. तो जब भी ये कोई सर्विस को कॉल करेगा उसको ये कंस्ट्रक्टर मिल जाएगा डिफ़ॉल्ट, इसका यूज़ करके वो इस यूज़र को इनिशियलाइज कर देगा। इसको क्या बना दे तू, सर्विस। आप क्लास यूज़ कर रहे हो, उसका ऑब्जेक्ट चाहिए आपको, राइट। अब ऑब्जेक्ट कैसे आएगा, उस क्लास का इंस्टेंस बनाना पड़ेगा, उस क्लास को मेमोरी में लेके जाना पड़ेगा, राइट। तो इस क्लास के बाइट कोड को मेमोरी में ले जाएगा, बेसिकली इंस्टेंस बना देगा, ठीक है। तो इस इंस्टेंस को हम अब कहीं भी इंपोर्ट कर सकते हैं। इसी को मैंने बोला था सिंगलटन। सिंगलटन मतलब यूज़र सर्विस का एक बार इंस्टेंस बनेगा। अब कोई भी क्लास यूज़र सर्विस को यूज़ करना चाहती है, उसके मेथड को यूज़ करना चाहती है, तो वो सीधा इसी इंस्टेंस को इंपोर्ट कर लेगी और Spring Boot उसको अपने आप इंपोर्ट करने देगा, क्योंकि हमारे पास एनोटेशंस की पावर है जो कि है ऑटो वायर्ड, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक लॉगर अपना बना लेते हैं, लॉगिंग, ठीक है। लॉगिंग में क्या हम लिखेंगे, सबसे पहले लॉगिंग की क्लास डिफाइन कर देते हैं, ठीक है। लॉगिंग क्या है अपना, ये है अपना एस्पेक्ट। हमने यहाँ पे देखा था क्या क्या होता है, aspect, weaving, advice, join point and point cut. तो हम अपनी एस्पेक्ट क्लास बनाने जा रहे हैं, तो स्प्रिंग को हमें बताना पड़ेगा कि ये एस्पेक्ट क्लास है, तो ये हमने बता दिया, ठीक है। एस्पेक्ट जे लाइब्रेरी से हमने एस्पेक्ट यूज़ कर लिया। अब मैं बोलता हूँ कि मैं एक मेथड बनाता हूँ पब्लिक वॉइड, और मैं बोलता हूँ लॉगिंग एडवाइस वन। ओके, मेरे को सजेस्ट कर दिया ऑलरेडी। तो लॉगिंग एडवाइस वन मतलब अब ये जो मैं मेथड को यहाँ पे बना रहा हूँ, एस्पेक्ट के अंदर जितने भी हम मेथड बनाते हैं वो होती हैं एडवाइसेस। मतलब मैं किसी क्लास को एडवाइस दे रहा हूँ कि भाई तुम्हारा मेथड रन हो रहा है, बट मेरी एडवाइस है कि मुझे पहले रन होने दो, ठीक है। हमने क्या बोला कि आपका कोई मेथड कॉल हो रहा है किसी लाइब्रेरी का, हमारी लाइब्रेरी यहाँ पे यूज़र सर्विस, और हम ये मान के चल रहे हैं कि यूज़र सर्विस का कोड कोई भी चेंज नहीं कर सकता, इसलिए आपको उस यूज़र सर्विस के कोड के ऊपर कुछ डिफाइन करना पड़ रहा है, और वो जो कुछ हम डिफाइन कर रहे हैं उन्हीं को बोलते हैं एडवाइस। हम उसको एडवाइस कर रहे हैं कि भाई ये मेरी कोड को रन करो, ये मेरी एडवाइस है, राइट। और रिस्पेक्ट क्या है, वो वाली क्लास जिसमें सारी एडवाइस को लिखते हैं हम। अब इसको हमें कब चलाना है, इसको हमें चलाना है बिफोर। बिफोर मतलब जब भी मेरा लॉग इन मेथड कॉल होगा, लॉगिंग एडवाइस वन ये कॉल होगा, कब, जब मैं execution public void spring boot tut, okay, तो को पायलट ने सजेस्ट कर दिया। तो मैंने क्या बोला, एग्जीक्यूशन, यहाँ से सबसे पहले एग्जीक्यूशन आता है बिफोर में, ये हमारा एक्सप्रेशन है एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का। एग्जीक्यूशन मैंने बोला पब्लिक वॉइड Spring Boot में जाके, सर्विस में जाके, यूज़र सर्विस में जाके लॉगिन मेथड जब तुम कॉल करोगे उससे पहले ये मेथड कॉल करना। क्लियर और नॉट? अब मैं कल को कोई लाइब्रेरी यूज़ करूंगा और मुझे उस लाइब्रेरी का लॉग्स प्रिंट करने हैं तो मैं ऐसे प्रिंट करूंगा अपने प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो ये आपको याद रहेगा। और एक आफ्टर मैं फटाफट एक्सप्लेन कर देता हूँ, आफ्टर, ठीक है, पब्लिक वॉइड लॉगिंग एडवाइस टू, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि आफ्टर जब ये मेरा मेथड लॉग इन चल जाएगा उसके बाद ये वाली, ये वाला फंक्शन कॉल होना चाहिए। तो ये सब मैं यूज़र सर्विस के अंदर जाके नहीं कर रहा, मैं एक अपनी क्लास डिफाइन कर रहा हूँ उस यूज़र सर्विस के लिए। तो आपको ऐसा नहीं लग रहा कि मैं उसका कोड इसमें इंजेक्ट कर पा रहा हूँ, इंजेक्ट हो नहीं रहा एक्चुअली, बट आप उसके ऊपर रैपर लिख पा रहे हो। कल को आप किसी की भी लाइब्रेरी उठाओ और उसको आप ऊपर रैपर लिख सकते हो, लाइक this, ठीक है। ये हमने कर लिया। और अब हम एक REST API डिफाइन कर देंगे, एक पैकेज बना लेते हैं REST API, ठीक है। और इसके अंदर हम क्लास बना लेते हैं API क्लास, ओके। अब इसको हम एनोटेट कर देंगे ताकि स्प्रिंग को पता चल जाए कि भाई, और हाँ अपने लॉगिंग को भी कंपोनेंट एनोटेट करना पड़ेगा। कंपोनेंट का मतलब क्या है? कंपोनेंट का मतलब ये है कि Spring Boot अपना जो आईओसी कंटेनर होता है उसका, जिस जो हमने डिफाइन, जो हमने पहले सीखा था, ठीक है, पिछली वीडियो में, तो आईओसी कंटेनर इस लॉगिंग क्लास को मैनेज करेगा। कोई और क्लास अगर मेरे लॉगिंग क्लास को यूज़ करना चाहती है तो वो सीधा उसको ऑटो वायर कर पाएगी, at the rate auto wire से। वो देखेंगे हम एपीआई में।
अब एपीआई के लिए हमें लिखना पड़ेगा इसको, ये सब स्प्रिंग को आ, बताना पड़ता है कि ये क्या है, ठीक है। इससे स्प्रिंग स्टार्टअप के टाइम इनको स्कैन कर पाता है और इनको उस अकॉर्डिंग मैनेज कर पाता है। अब मैंने इसको बता दिया रेस्ट कंट्रोलर है, अब जो भी एपीआई की रिक्वेस्ट होंगी वो इस पे आएंगी, ठीक है। उसको पता है कौन सी क्लास पे भेजना है, उसको पता चल जाएगा इससे। अब मैंने बोला गेट मैपिंग, गेट मैपिंग और यूज़र सर्विस यहाँ पे हम ऑटो वायर करेंगे। अब आपको पता चलेगा Spring boot की पावर। अब ये क्या करेगा, Spring boot आएगा, वो बोलेगा ये रेस्ट कंट्रोलर है, जितनी भी एपीआई कॉल्स आती हैं वो इस पे आएंगी। फिर वो बोलते, और भी होता है आप मल्टीपल कंट्रोलर डिफाइन करते हो कौन से कंट्रोलर पे एपीआई रिक्वेस्ट जाएगी, राइट। तो वो यहाँ पे आप मैपिंग डिफाइन कर पाओगे, यहाँ पे आप रिक्वेस्ट मैपिंग कर पाओगे, तो वो हम प्रोजेक्ट में देखेंगे। अभी के लिए बेसिक आप ये देख सकते हो कि यूज़र सर्विस में स्प्रिंग जाएगा, वो बोलेगा Spring boot ये तो सर्विस है, यूज़र सर्विस तो एक सर्विस है, वो इसका सिंगलटन बना देगा। सिंगलटन बना के यहाँ पे वो ऑटो वायर करेगा। अगर मैं इसको बताऊंगा ऑटो वायर करने को तो अब क्या करेगा, ये Spring boot अपने आईओसी कंटेनर से इसका इंस्टेंस लगा के मेरे को दे देगा, तो ये यूज़र सर्विस इंस्टेंस इनिशियलाइज हो जाएगा। मैं यहाँ पे डीबग पॉइंट लगा देता हूँ और आपको दिखाऊंगा कि ये कब हो रहा है, राइट। तो I think इतना सही है। यूज़र सर्विस का लॉगिन मेथड कॉल हो रहा है सीधा, जब भी मैं इस गेट एपीआई पे कॉल मारूंगा। बट यहाँ पे मेरे को एक चीज़ दिख रही है, वो ये कि लॉगिन मेथड मैं कॉल कर रहा हूँ, ठीक है, तो बिफोर लॉगिन मेथड मेरा ये मेथड कॉल होना चाहिए, तो before advice for login is executed print होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक मैं डीबग पॉइंट लगा देता हूँ और यूज़र सर्विस के लॉगिन पॉइंट पे लगा देता हूँ। अब डिबगर ऑन करते हैं अपना, अब देखना क्या होता है। अपना सर्वर स्टार्ट हो गया और कौन से पोर्ट पे चल रहा है, टॉम कैट सर्वर यूज़ हो रहा है एटी एटी पोर्ट पे, ठीक है, लोकल होस्ट एटी एटी और सिंपल, क्योंकि यहाँ पे हमने बोला है कि सिंपल आ, उसका यूज़ होगा स्लैश, तो गेट मैपिंग है तो get request by default browser भेजता है। एंटर किया, मेरा डिबगर चल गया, डिबगर आ गया इस पॉइंट पे। बट देखो सबसे पहले उस हमने क्या किया, लॉगिन मेथड कॉल किया, जाना यहाँ पे चाहिए था बट वो कहाँ गया, वो अपने लॉगिन मेथड के यहाँ पे, देखो डिबगर पॉइंट आपका यहाँ पे है, यहाँ पे गया वो, ठीक है। इसको प्रिंट कर दिया, प्रिंट कर दिया। अब मैं सीधा अब आगे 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 नेक्स्ट करोगे तो ये सब बताएगा कि रिफ्लेक्शन यूटिल्स में जाके ये इन्वोक मेथड को कॉल कर रहा है। लाइक प्रॉक्सी का भी हमारा एक इन्वोक मेथड था, हमने देखा था, वैसे ये कॉल कर रहा है। इन्वोक के बाद ये इन्वोकेशन मेथड विद, अगर हमने कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं तो उसको यूज़ कर रहा है, और जॉइन पॉइंट्स को गेट कर रहा है अगर कोई जॉइन पॉइंट्स लिए हैं तो। ये मैं आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है, अंदर जा जाके आप देख सकते हो। मैं जाता हूँ नेक्स्ट डीबग पॉइंट पे, इससे नेक्स्ट डीबग पॉइंट कौन सा हो रहा है, लॉगिंग यूज़र इन, और अब मैं इसको नेक्स्ट पे कर देता हूँ। अगर आप कंसोल में जाओगे तो क्या लॉगिन हुआ है, before advice for login is executed, ठीक है। सबसे पहले ये बिफोर हमारा कॉल हुआ है, और फिर हमारा लॉगिन मेथड कॉल हुआ है, और जब ये मेथड फिनिश हो गया है तो आफ्टर मेथड कॉल हुआ है, राइट। तो ये था हमारा क्या होता है AOP कैसे वर्क करता है। अब देख लेते हैं फटाफट कि okay user logged in point successful, ठीक है, तो ये हमें रिस्पॉन्स मिला है। तो एडवाइस क्या होता है पता चल गया, एस्पेक्ट क्या होता है पता चल गया, पॉइंट कट क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं जॉइन पॉइंट्स क्या होता है। जॉइन पॉइंट सिंपल सी बात है, मैं आपको दिखा देता हूँ फटाफट। Spring boot में जॉइन पॉइंट्स एक ही होता है, वो है फंक्शन। मैं ये बोलता हूँ एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कॉन्टेक्स्ट में जॉइन पॉइंट्स उसको बोलते हैं जहाँ पे हम एडवाइस को लगा सकते हैं, ठीक है। वो वाले पॉइंट्स, वो वाले स्टार्टिंग पॉइंट जहाँ पे हम अपने एडवाइस को लगा सकते हैं। मैंने बोला यहाँ पे हमारा मेथड था लॉगिन, ठीक है, ये मेथड है, मैंने यहाँ पे भी मैं एडवाइस लगा सकता हूँ, बिफोर आफ्टर भी लगा सकता हूँ। और अगर ये कोई एक्सेप्शन थ्रो करता है कि जो कि हमारा लॉग आउट मेथड कर रहा है, अगर ये कोई एक्सेप्शन थ्रो करता है तो मैं एक्सेप्शन के पहले भी लगा सकता हूँ पर पॉइंट, दूसरा भी आफ्टर भी लगा सकता हूँ। एट द एंड एक्सेप्शन भी एक क्लास है। तो कुल मिला के जॉइन पॉइंट्स हमारा जो स्प्रिंग में होता है वो हमेशा मेथड्स या फिर क्लास हम बोल सकते हैं, वही होता है बस। और पॉइंट कट क्या होता है? पॉइंट कट मतलब ये जो जॉइन पॉइंट्स हैं, जो हमने ये पॉइंट्स हम लगा सकते हैं, इनको कंबाइन करके हम एक एक्सप्रेशन लिख सकते हैं जिसको बोलते हैं पॉइंट कट, ठीक है। तो इसको मैं फटाफट लिख देता हूँ कोड में, और गिटहब में आपको कोड मिल जाएगा, ठीक है। तो टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैंने फटाफट सब पेस्ट कर दिया है, ठीक है। तो अब मैंने, हमने बिफोर और आफ्टर देख लिया। अब एक अराउंड होता है, अराउंड में क्या है, अगेन वो दोनों तरफ से रैप करता है, बिफोर और आफ्टर दोनों को रैप कर देता है। तो अराउंड इन दोनों का कॉम्बिनेशन है, और अगर मैं इन दोनों को हटा दूंगा तो अराउंड उन दोनों का काम कर देगा, ठीक है। तो उसके पहले और मतलब वो जब मेथड बिफोर और आफ्टर दोनों कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद अराउंड होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पहले भी वो प्रिंट करेगा बाद में भी, ऐसा नहीं है। अराउंड मतलब एक मेथड कंप्लीट हो गया, कोई भी एक्सेप्शन थ्रो नहीं हुई है तो वो ये मेथड कॉल करेगा। आफ्टर थ्रोइंग, आफ्टर थ्रोइंग मतलब अगर कोई भी एक्सेप्शन थ्रो हुई है तो मैं ये advice login, logging advice use करूँगा। अब यहाँ पे कोई भी अपना लॉग पुश करना चाहता है, अगर एक्सेप्शन थ्रो हुई है तो वो लॉग पुश कर सकता है। लेट सपोज किसी की सर्विस है यूज़र ऑथेंटिकेशन सर्विस, अगर यूज़र लॉगिन दोबारा दोबारा कर रहा है और उसने चार बार लॉगिन करा है और चारों बार फेल हुआ है, तो मैं यहाँ पे एक काउंट मैनेज कर सकता हूँ यहाँ पे, और अगर वो काउंट मोर देन फोर हो गया किसी यूज़र के लिए तो उस यूज़र को मैं डीबी में ब्लॉक कर सकता हूँ for particular T T L, time to live, कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए मैं ब्लॉक कर सकता हूँ। तो इन्फानाइट यूज़ केस है इसके। तो ये पॉइंट कट है, इसके अंदर क्या है पॉइंट, ये जॉइन पॉइंट है आपका कि कहाँ पे वो आपने लगाया है, तो ये जॉइन पॉइंट हो गया और इसका यूज़ करके आपने पॉइंट कट बनाया, ठीक है। और आपने अब मल्टीपल पॉइंट कट अगर आपने बना लिए, जैसे ये पॉइंट कट वन है, ठीक है, और ये पॉइंट कट ये पॉइंट कट वन है और ऊपर वाला point cut simple point cut है, तो मैं इसमें एक्सप्रेशन भी लिख सकता हूँ, राइट, पॉइंट कट वन, कि ये वाला एक्सप्रेशन मैच हो जाए या फिर ये वाला एक्सप्रेशन मैच हो जाए या फिर ये वाला हो जाए, तब मेरे को ये मेथड यूज़ करना है। तो अगेन आपको मैंने बेसिक बता दिया है कि AOP होता क्या है, इनके एनोटेशंस यूज़ कैसे करते हैं, इनकी एनोटेशंस का इन्फानाइटली यूज़ केस आप सोच सकते हो, ठीक है, बहुत सारे यूज़ केस हो सकते हैं। तो अभी तक हमने देखा क्या क्या है, हमने देख लिया है aspect, advice, join point, point cut. Join point मतलब कहाँ कहाँ पे लगा सकते हो, पॉइंट कट मतलब सिंपल उन पॉइंट्स का यूज़ करके चीज़ बना सकते हो जिसको पॉइंट कट बोलते हैं। बस नाम कॉम्प्लेक्स है, राइट, चीज़ें बहुत ज़्यादा सिंपल हैं। वीविंग क्या होता है, वीविंग एक कंपाइलर होता है, ये आपका होमवर्क है। वीविंग क्या होता है, एस्पेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग या AOP में वीविंग क्या होता है, वीविंग कंपाइलर क्या होता है, ये क्या होता है, ये आपको पढ़ना है इसके बारे में ताकि आपको और सीखने को मिले। मैं बता दूंगा, आपको मे भी कम सीखने को मिले या ज़्यादा सीखने को मिले, that depends on you, but अपने आप से पढ़ोगे तो ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट ज़्यादा सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो वीविंग जाके पढ़ो ब्लॉग से किसी से या कहीं से भी, और कमेंट करो कि आपको वीविंग क्या लगता है कि क्या होता है। तो आज हमने क्या किया, सबसे पहले हमने देखा कि Spring Boot का सर्वर कैसे बनाते हैं, फिर हमने देखा कि हमने कोई भी एक डमी सर्विस लिखी है उसमें हम नेस्टेड क्लास कैसे यूज़ करते हैं, एनोटेशन कैसे यूज़ करके हम आ, अपने कोड को सिंपल एंड एलिगेंट बना सकते हैं, और फिर हमने देखा कि एक सिंपल सी REST API कैसे लिखते हैं, राइट, सिंपल सी REST API, और फिर हमने देखा कि अपने एस्पेक्ट कैसे लिखते हैं। तो ये सब हमने आज देखा। अगली वीडियोस जो आने वाली हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी और मज़ेदार होने वाली हैं। हमने अभी तक जितना भी सीखा है java में, Spring Boot में, हम सबको अप्लाई करेंगे प्रोजेक्ट पे, और वो प्रोजेक्ट के लिए हम रिएक्ट नेटिव या फिर रिएक्ट यूज़ करेंगे। तो रिएक्ट नेटिव का क्रैश कोर्स मैं डाल दूंगा। बीइंग एन इंजीनियर मैं कभी भी कोई भी चीज़ को रेकमेंड नहीं करता कि आप ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट सीखो। ऐसा मत करो कि मैं एक महीना रिएक्ट नेटिव सीखूंगा फिर Spring Boot पे आऊँगा। Don't do that. Our focus is to learn and build immediately and dig deeper inside to learn some cool tech stuff, ठीक है। तो हमें ये सब नहीं करना कि भाई मेरा प्रोजेक्ट को अच्छा दिखने के लिए रिएक्ट जेएस की ज़रूरत है तो मैं रिएक्ट जेएस को तीन चार महीने तक लगाऊंगा, किसी से सीखूंगा और फिर मैं अपने प्रोजेक्ट को बनाऊंगा। Don't do that. Always pick a crash course of two to three hours to four hours, complete it in a one और टू डेज। और जो आपका एग्जैक्ट इंटरेस्ट है, जैसे हम अपना बैकएंड लिखेंगे, मज़ेदार स्केलेबिलिटी और डिज़ाइन प्रिंसिपल्स को यूज़ करके मज़ेदार कोड लिखेंगे, उसको आप फ्रंट एंड का एक इमेज देने के लिए पूरा रिएक्ट जेएस सीखने की ज़रूरत नहीं है। हम 90% चीज़ें हमेशा कवर करेंगे लाइक रिएक्ट नेटिव, बट मैं ऐसा बिल्कुल आपको नहीं बोलूँगा कि रिएक्ट नेटिव का आपको बादशाह बना दूंगा, right, because our focus on this channel is to learn the tech stuff, not the syntax.
ठीक है, तो इसी नोट पे इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। अगली वीडियो में हम एक प्रोजेक्ट के साथ मिलेंगे और अनाउंसमेंट के लिए रेडी रहो। ये अनाउंसमेंट काफ़ी अच्छी अनाउंसमेंट होगी जिसमें आपको किसी का कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।